गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers concept में। दोस्तों आज के सेशन में हम लोग एक बार फिर से Eduteria पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट कवर करेंगे बीएसएससी के लिए। और आप लोगों को बताते चले कि ये वॉल्यूम टू बुक है जिसमें कि टोटल देखिए पंद्रह model practice set दिया हुआ और इस क्रम में आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का सेट नंबर नौ। ठीक है, टोटल 150 प्रश्न इसमें दिया हुआ जिसमें से हम लोग टोटल 75 क्वेश्चन जो है कवर करेंगे जीके जीएस और करंट अफेयर्स का। बाकी जो 75 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग का है वो आप लोग खुद से इसको सॉल्व कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं प्रैक्टिस सेट नाइन का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ इसमें कह रहा है कि हिमालय पर्वत श्रृंखला के निम्नलिखित में से कौन कौन से शिखर महान हिमालय यानी कि ग्रेट हिमालय में स्थित है। सही है इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कि एक, तीन और चार। देखिए एक में क्या हो जाएगा, माउंट एवरेस्ट हो जाएगा, धौलागिरी हो जाएगा और नंदा देवी। ठीक है, ये जो है तीनों के तीनों जो है ये महान हिमालय यानी कि ग्रेट हिमालय में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो दिया हुआ है इसका देखिए सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखेंगे इस सेट का। कह रहा है इसमें कि भारत की समुद्री सीमा से संबंधित देश कितने हैं। सही है, टोटल सात देश है जो कि भारत की समुद्री सीमा से संबंधित है। और वो सात देश कौन कौन से हैं, तो पहला पाकिस्तान हो जाएगा, उसके बाद मालदीव है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, म्यांमार, थाईलैंड एवं इंडोनेशिया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका सही आंसर। इसके अलावा फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें कि भारत के तीन ऐसे पड़ोसी देश हैं जिनकी स्थल और समुद्री दोनों सीमाएं जो है भारत से मिलती हैं, और वो तीनों देश हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश एवं म्यांमार। तो आप लोग ये भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसके बाद चलिए अब अगला प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न नंबर जो तीन यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि सुमेलित कीजिए। एक तरफ राष्ट्रीय पार्क दिया हुआ है और दूसरे तरफ जो है उससे संबंधित स्थान दिया हुआ है, उसको क्या करना है, सुमेलित करना है। तो सही सुमेलित इसका जो है ऑप्शन नंबर ए में जो दिया हुआ है देखिए वो हो जाएगा। ए का वन होगा, कैबुल लामजाओ जो है ये कहाँ पे है, मणिपुर में। बी का टू, दाचीग्राम जो है ये कहाँ है, जम्मू कश्मीर में है। सी का थ्री, मुदुमलाई अभ्यारण्य जो कहाँ, नीलगिरी तमिलनाडु में स्थित है। और मालाकाड जो है यह तिरुनेलवेली तमिलनाडु में स्थित है। डी का फोर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। चलिए अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चार जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि अंडमान को म्यांमार से अलग करने वाला द्वीप समूह का नाम क्या है। तो याद रखिएगा इसका नाम है कोको द्वीप समूह। ठीक है फ्रेंड्स, क्या नाम है इसका, कोको द्वीप समूह है, जो कि अंडमान को क्या करता है, म्यांमार से अलग करता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका सही। अगला प्रश्न है, बहिर्भेदी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है इनमें से कौन।
तो देखिए बेसाल्टिक चट्टानें जो है यह बहिर्भेदी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। डी हो जाएगा इसका सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट है, कह रहा है कि विक्टोरिया झील निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश से अपनी सीमा साझा नहीं करती है? तो वह अफ्रीकी देश है रवांडा। ठीक है, रवांडा से जो है यह अपनी सीमा साझा नहीं करता है विक्टोरिया झील। क्या हो जाएगा इसका? डी हो जाएगा सही। अब अगला प्रश्न है, कह रहा है कि निम्न में से किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है? तो इसमें जो नाइजर नदी है फ्रेंड्स, इसे तेल नदी के नाम से जाना जाता है और ये नाइजर नदी जो है यह नाइजीरिया में बहने वाली एक नदी है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा सही। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, आठ नंबर यहाँ पे प्रश्न हो जाएगा। और देखिए इस प्रश्न में यहाँ पे कह रहा है, कह रहा है कि भारत के संविधान की उद्देशिका में निम्न शब्दावली जिस अनुक्रम में दी गई है वह है। सही है ऑप्शन नंबर ए, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य जो है इसका सही अनुक्रम होगा। तो क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइन हो जाएगा। कह रहा है इसमें कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनर्विलोकन हेतु अधिकृत करता है? तो वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 137। ठीक है, अनुच्छेद 137 के अंतर्गत जो है सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों का पुनर्विलोकन करने का अधिकार प्राप्त है। तो क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, कह रहा है कि आर्थिक नियोजन विषय है किसका? आर्थिक नियोजन किसका एक विषय है? सही है समवर्ती सूची का। आर्थिक नियोजन जो है यह एक समवर्ती सूची का विषय है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ग्यारह नंबर कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन निर्धारित करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं? तो याद रखिएगा यह निर्धारित करता है लोकसभा अध्यक्ष। अनुच्छेद 110 3 के अनुसार कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका सत्यापन जो है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। कौन सा अनुच्छेद है वो याद रखिएगा फ्रेंड्स, अनुच्छेद 110 का तीन के तहत जो है यह लोकसभा अध्यक्ष निर्णय लेता है कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक तरफ प्रमुख समितियां, दूसरे तरफ उसका अध्यक्ष दिया हुआ है और कह रहा है कि इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है।
तो यहाँ जो संचालन समिति जी वी मावलंकर दिया हुआ है, यह जो है यहाँ पे सही नहीं होगा, क्योंकि संचालन समिति के अध्यक्ष जो थे वह थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहाँ पे मावलंकर नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए? राजेंद्र प्रसाद होना चाहिए फ्रेंड्स, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुसूची में देश के अन्य प्रमुख पदाधिकारियों की शपथ का वर्णन है लेकिन राष्ट्रपति का नहीं। तो वह अनुसूची है तृतीय अनुसूची फ्रेंड्स, याद रखिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न नंबर है चौदह, कह रहा है इसमें कि वित्तीय आपात कितने समय के लिए लागू की जा सकती है? तो सही है, कोई अधिकतम अवधि नहीं है इसका, ठीक है। वित्तीय आपात जो लागू करने के लिए कोई अधिकतम अवधि नहीं दिया गया है। डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, पंद्रह नंबर कह रहा है इसमें कि भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन नंबर बी है कि वह केंद्रीय कैबिनेट का सदस्य होता है और संसद की कार्यवाही में भाग लेता है, यह कथन सही नहीं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा सही। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि भारतीय रिजर्व बैंक के बैंक दर कम करने के फलस्वरूप क्या होगा? राइट आंसर है बाजार की तरलता बढ़ जाती है। भारतीय रिजर्व बैंक के बैंक दर कम करने के फलस्वरूप क्या होता है? तो बाजार की तरलता जो है वो बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गन्ने की उचित एवं लाभप्रद कीमत यानी कि एफआरपी को निम्नलिखित में से कौन अनुमोदित करता है? तो यह आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति के द्वारा जो अनुमोदित किया जाता है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में सर्वप्रथम न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी की अवधारणा को किस समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था? तो याद रखिएगा यह लक्ष्मीकांत झा समिति की सिफारिश पर जो है लागू किया गया था। ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या कह रहा है इसमें। कह रहा है कि बालको एल्यूमिनियम कंपनी की स्थापना किस देश की सहायता से की गई है? सही है, यह सोवियत संघ की सहायता से जो है इसकी स्थापना करी गई थी। और कब हुआ था इसकी स्थापना? तो उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, यह भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जायद किस्म की फसल है? इनमें से कौन जायद किस्म की फसल है? तो ककड़ी या खीरा जो यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए यह जायद किस्म की फसल है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट दिया हुआ है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक तथा निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? सही है, उपक्रमों पर स्वामित्व के आधार पर किया जाता है वर्गीकरण। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है?
सही है, 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि भारत की फिल्म और टेलीविजन संस्थान कहाँ स्थित है? सही हो जाएगा, देखिए पुणे में स्थित है ये। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान जो है यह पुणे में स्थित है और इसकी स्थापना 1960 ईस्वी में करी गई थी, यह भी याद रखिएगा। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी जो दिया हुआ यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, चौबीस नंबर हो जाएगा इसमें क्या रहा फ्रेंड्स कि निम्नलिखित शासकों को उनके शासनकाल की अवधि के अनुसार सही क्रम में व्यवस्थित करें। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है। सबसे पहले एक यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है इसका कार्यकाल रहा था 1206 ईस्वी से 1210 ईस्वी तक। उसके बाद तीन नंबर यानी कि इल्तुतमिश, इसका जो कार्यकाल रहा था फ्रेंड्स यह 1211 से लेके 36 तक, याद रखिएगा। उसके बाद चार नंबर यानी कि रजिया सुल्तान, इसका जो कार्यकाल रहा था 1236 से लेके 40 तक। और उसके बाद सबसे लास्ट जो है बलबन, इसका जो था वह बारह सौ छियासठ से लेके सत्तासी ईस्वी तक। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे इसमें कह रहा है कि अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा किसके शासनकाल में किया था? सही है, देवराय द्वितीय के शासनकाल में इन्होंने यहाँ का यात्रा किया था, तो ए हो जाएगा इसका सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। कह रहा है कि शेरशाह ने अपना अंतिम सैन्य अभियान किस राज्य के खिलाफ किया था? सही है, कालिंजर के खिलाफ इन्होंने किया था। 1545 ईस्वी में शेरशाह ने कालिंजर पर अपना अंतिम सैन्य अभियान किया और यहाँ का शासक कीरत सिंह था और इसी अभियान में शेरशाह की मृत्यु हो गई थी। कब हुई थी? 1545 ईस्वी में, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सल्तनत कालीन मंत्री परिषद से संबंधित युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखिए दीवान ए आरिज जो इल्तुतमिश यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो है यहाँ पे सही सुमेलित नहीं होगा। ठीक है, यह यहाँ पे सही सुमेलित नहीं होगा क्योंकि ये सैन्य विभाग था और इसका जो है इल्तुतमिश नहीं बल्कि इसका क्या कौन था? बलबन था, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें कह रहा है कि किस वंश के शासकों को हूणों के आक्रमणों का सामना करना पड़ा? राइट आंसर है गुप्त वंश के शासकों को। हूण ने 455 ईस्वी में भारत पर पहला आक्रमण किया था और तो उस समय जो है गुप्तकालीन शासक कौन थे? स्कंद गुप्त थे, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट दिया हुआ है इसमें कि भगवान बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना को क्या कहा गया है? राइट आंसर है इसे महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। ए हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट है कि चटगांव शास्त्रागार छापामारी की योजना निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाई गई थी?
सही आंसर है सूर्य सेन के द्वारा जो है यह योजना बनाई गई थी। ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 434 सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका यहाँ पे सही आंसर होगा। उसके बाद फ्रेंड्स चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे बत्तीस नंबर में कह रहा है निम्नलिखित का मिलान कीजिए। ठीक है, सूची वन और सूची टू दिया हुआ है, कह रहा है इसका मिलान करने के लिए, तो सही मिलान इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि ए का पाँच है। ठीक है, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए बी का, बी का जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री, यानी कि भारत का सबसे वयोवृद्ध व्यक्ति जो है वो किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को। सी का वन हो जाएगा, महामना के नाम से कौन जाना जाता है? तो आ, मदन मोहन मालवीय जी जाने जाते हैं, और भारत के लौह पुरुष के नाम से वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, यहाँ पे तैंतीस नंबर जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि मिलान कीजिए, स्तंभ वन और स्तंभ टू को क्या करना है, मिलान करना है। तो इसका जो सही मिलान होगा वो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो दिया हुआ है देखिए ए का टू हो जाएगा। केशव चंद्र सेन के द्वारा जो है ब्रह्मा समाज का स्थापना किया गया था। बी का फोर है, दयानंद सरस्वती के द्वारा जो है आर्य समाज की स्थापना करी गई थी। सी का टू आत्माराम पांडुरंग के द्वारा जो है, आत्माराम पांडुरंग के द्वारा जो है यह प्रार्थना समाज की स्थापना करी गई थी। ठीक है, सी का वन हो जाएगा देखिए यहाँ पे, और उसके बाद डी का हो जाएगा थ्री, यानी कि सैयद अहमद खान के द्वारा जो है यह अलीगढ़ आंदोलन जो है इनके द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या कह रहा है इस सेट का, कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित आंदोलनों में से महात्मा गांधी ने किसका नेतृत्व नहीं किया था? सही आंसर इसका बहावी आंदोलन जो हुआ था यह महात्मा गांधी के द्वारा नहीं किया गया था। बहावी आंदोलन का नेतृत्व जो है वह सैयद अहमद बरेलवी के द्वारा जो है किया गया था। तो इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा सही। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या रहा है इसमें तेईस फरवरी 1946 को राजसी भारतीय नौसेना के नाविकों को आत्मसमर्पण के लिए किसने तैयार किया? तो यह तैयार किया था वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना ने। क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद अगला प्रश्न कह रहा है 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? सही आंसर है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की जो है इसमें व्यवस्था करी गई थी। बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब नेक्स्ट दिया हुआ है इसमें कि लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो यह किया गया था श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा। याद रखिएगा श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा जो है लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना करी गई थी फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है भूकंप का अधिकेंद्र क्या होता है?
राइट आंसर है भूपटल वह भाग जहां से भूकंप के तरंगों का अनुभव होता है उसे ही भूकंप का अधिकेंद्र कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। अब अगला प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पर्वत रूस में स्थित है? सही है काकेसस पर्वत जो है यह रूस में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न कह रहा है कि ब्रिटिश सेना और डच सेना के बीच बेदरा का युद्ध कब लड़ा गया था? तो यह लड़ा गया था सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में। याद रखिएगा ब्रिटिश सेना और डच सेना के बीच जो है बेदरा का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में लड़ा गया था। और इस युद्ध में डच जो है पराजित हुए और भारत में उनकी गतिविधियां बिल्कुल ही समाप्त हो गई। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फ्रेंड्स इकतालीस, कह रहा है इसमें कि समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? सही आंसर है सोनार जो है इसी का प्रयोग किया जाता है, सोनार यंत्र का प्रयोग किया जाता है समुद्र में डूबी वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? तो यहां देखिए संतरा में जो फॉर्मिक अम्ल दिया हुआ है यह सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, यह यहाँ पे क्या होगा, सही सुमेलित नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे बी हो जाएगा, क्योंकि संतरे में जो है सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे 43 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा तत्व संरचनात्मक तत्वों में नहीं आता है? वह है कैडमियम। क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि मृग मरीचिका का कारण क्या है? तो इसका कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऑप्शन नंबर डी जो है देखिए सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोलाइड का गुण नहीं है? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो बी दिया हुआ है कि कोलाइड इससे गुजरने वाले प्रकाश पुंज को प्रकीर्णित नहीं कर सकता है, यह जो है इसका कोलाइड का गुण नहीं है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है इसमें कि बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? तो याद रखिएगा इसमें पॉलीअमाइड का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। उसके बाद अगला प्रश्न है कि अमून अमीनो अम्ल का बहुलक होता है। तो प्रोटीन जो है यह अमीनो एसिड का बहुलक होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रकाश संश्लेषण में नहीं होती है? तो कार्बन का कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकरण जो है यह घटना प्रकाश संश्लेषण में नहीं होता। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि निम्नलिखित ईंधनों में सर्वाधिक ऊष्मीय मान किसका होता है? सही आंसर है एलपीजी का। एलपीजी का जो है सर्वाधिक ऊष्मीय मान होता है। डी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर क्या परिवर्तित होता है?
तो इसमें तरंगदैर्घ्य और वेग जो है वह परिवर्तित होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन एक अदिश राशि है? तो द्रव्यमान जो दिया हुआ है यहाँ पे देखिए द्रव्यमान यह एक अदिश राशि है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा इसमें प्लैटिनम चूर्ण का प्रयोग किया जाता है, बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कांच के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सही है, कांच एक यौगिक है, यह कथन बिल्कुल सत्य नहीं है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का फ्रेंड्स यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? सही है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लिटमस विलयन जब ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय, तब वह किस रंग का होता है? सही है, वह बैंगनी रंग का होता है। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा छप्पन और इसमें कह रहा है कि सुमेलित कीजिए, सूची वन को क्या करना है, सूची टू से सुमेलित करना है। तो इसको जो सुमेलित करेंगे तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, ए का थ्री हो जाएगा। हाइड्रोलिक दाब का सिद्धांत जो है वह क्या हो जाएगा, पास्कल। उसके बाद बी का टू, गति के जड़त्व का सिद्धांत जो है गैलीलियो के द्वारा दिया गया था, सी का वन हो जाएगा। सौर प्रणाली का हेलियोस, हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत जो है यह किसके द्वारा, कॉपरनिकस के द्वारा दिया गया था। और गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम जो है यह न्यूटन के द्वारा दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका सही। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पे क्या कह रहा है इसमें फ्रेंड्स कह रहा है कि दूरदृष्टि दोष के कारण निम्न है। दूरदृष्टि दोष के कारण निम्न है, यानी कि कौन से कारण है, तो सही है इसका देखिए ए और बी दोनों हो जाएगा। लेंस की क्षमता घट जाती है और लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाती है। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी जो दिया हुआ है यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पादप हार्मोन है, इनमें से कौन पादप हार्मोन है, तो सही आंसर इसका दिया हुआ है उपर्युक्त सभी, यानी कि एब्सिसिक अम्ल, ऑक्सीन और एथिलीन, ये तीनों के तीनों जो है पादप हार्मोन है फ्रेंड्स। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी जो है देखिए सही होगा। अब अगला प्रश्न में कह रहा है कि प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है, प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है, तो यह बनी होती है यहाँ पे देखिए ए और बी दोनों दिया हुआ, यानी कि लिपिड और प्रोटीन दोनों से। तो क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा साठ।
कह रहा है इसमें कि सूची वन के कीट रंगवाहकों का सूची टू में दिए गए संचारित रोगों से सही जोड़ा मिलाइए। तो इसका जो सही मिलान होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ए का फोर। एनाफिलिस जो है यह मलेरिया जो है मलेरिया इसी की वजह से फैलता है। उसके बाद बी का थ्री है, क्यूलेक्स मच्छर जो है यह फाइलेरिया रोग के वाहक है। उसके बाद यहाँ पे सी का क्या हो जाएगा वन, रेत मक्खी जो है यह कालाजार के लिए है। और उसके बाद जाके सीसी मक्खी जो है यह नींद की बीमारी इसी की वजह से होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद जो अगला प्रश्न यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे प्रश्न नंबर हो जाएगा इकसठ, कह रहा है फ्रेंड्स कि मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ता है। सही हो जाएगा टेंडन। क्या हो जाएगा? टेंडन, ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है यहाँ पे देखिए सही आंसर होगा। अब अगला प्रश्न यहाँ जो दिया हुआ है प्रश्न नंबर बासठ, इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन कोशिका का बिजली घर है? निम्न में से कौन कोशिका का बिजली घर है? तो वह हो जाएगा देखिए माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया को ही कोशिका का बिजली घर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया? हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था? तो सही आंसर है प्रोटीन के संश्लेषण के लिए। क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसमें फ्रेंड्स कह रहा है कि रक्त परिसंचरण प्रणाली की खोज किसने की थी? रक्त परिसंचरण प्रणाली की खोज किसने की थी? तो यह खोज किया गया था विलियम हार्वे के द्वारा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो वह यंत्र हो जाएगा देखिए ऑडियोमीटर। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा इसका सही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री श्री अनुराग ठाकुर ने किसे तिरपनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Waheeda Rehman, option number B हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए पेंशन और ओबीसी दर्जे को मंजूरी दी है? तो यह दिया गया है झारखंड कैबिनेट के द्वारा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट है कि नए संसद भवन में कार्यवाही का पहला दिन कब आयोजित किया गया था? सही है 19 सितंबर 2023 ईस्वी को। क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस कलाकार की पेंटिंग द स्टोरी टेलर किसी भारतीय कलाकार की अब तक की सबसे महंगी कृति बन गई है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पे देखिए अमृता शेरगिल की पेंटिंग, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सत्तर दिया हुआ है और इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित पुस्तकें और लेखक के संबंध में कौन सुमेलित है। एक तरफ पुस्तक, दूसरे तरफ उसका लेखक दिया हुआ है, कह रहा है कि इसमें कौन सही सुमेलित है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी जो है सुमेलित है। वेस्टर्न लर्न चेतन चेतना मारू, उसके बाद देखिए Zeva an accidental super hero जो है हुमा कुरैशी, उसके बाद tales from the home of Waggies and Wiggles जो दिया हुआ यह विजय राघवन के द्वारा लिखा गया है। तो इनमें से सभी जो है क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, इसमें कह रहा है कि 21वां एशियाई खेल 2030 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा दोहा में, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी व्यक्ति ने young wild life photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है, किस व्यक्ति ने? तो यह जीता है विहान तालिया विकास ने, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कह रहा है कि हाल ही में कोलिंस डिक्शनरी में वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना है? तो यह चुना है ए आई को, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही है, हीरालाल सामरिया को जो है चुना गया है मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका right answer. Friends next question दिया हुआ है कि भारत सरकार ने कब तक सेमीकंडक्टर रिसर्च सेंटर की स्थापना का लक्ष्य रखा है? राइट आंसर है 2024 तक जो है इसका लक्ष्य रखा गया है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था टोटल 75 क्वेश्चन जीके जीएस और करंट अफेयर्स का। उम्मीद करते हैं कि दूसरे सेट की तरह इस सेट का भी क्वेश्चन का लेवल जो है आप लोगों को काफ़ी बेहतर लगेगा। एक बार कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि ये क्वेश्चन का जो लेवल इस सेट का था आप लोगों को कैसा लगा और इसमें से आप लोग टोटल कितना क्वेश्चन सही कर पाए। मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन जो है आप लोग इसको खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ हमारे Telegram channel पे अपलोड कर दिया जाएगा फ्रेंड्स। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।